नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने घर में शौचालय किस दिशा में रखें जिससे आपको किसी परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे मेरा एक छोटा सा निवेदन रहेगा कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, सही साथ घंटे का बटन दबा लें, जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरुआत करते हैं। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार यह बताया गया है कि आपको दिन में उत्तर दिशा के तरफ मुंह करके मल मूत्र का त्याग करना चाहिए और रात के समय दक्षिण दिशा के तरफ मुंह करके मल मूत्र का त्याग करना चाहिए। इसमें एक और बात भी विशेष बताया गया है कि आप ऐसा करते हैं तो आपकी आयु क्षीण नहीं होगी। दोस्तों, हमें सूर्य और चंद्रमा के तरफ मुंह करके मल मूत्र का त्याग नहीं करना चाहिए। इनमें हम उत्तर दिशा के तरफ मुंह करके मल मूत्र का त्याग करते हैं तो सूर्य के तरफ मुख नहीं होगा और में दक्षिण दिशा में मल मूत्र का त्याग करते हैं तो चंद्रमा के तरफ मुख नहीं होगा। इससे सकारात्मक ऊर्जा आने वाले हो तो वह ऊर्जा वापस नहीं जाएंगे। इस हिसाब से दोस्तों, आपको अपने घर में शौचालय उत्तर और दक्षिण दिशा के तरफ स्थापित करना चाहिए। तथा दोस्तों, शौचालय का बैठने का जो स्थान है उसका उत्तर और दक्षिण दिशा के तरफ होना चाहिए। तो दोस्तों, दी गई हुई जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। मित्रों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और कमेंट बॉक्स में अपना राय भेजना बिल्कुल ना भूलें।